भारत से कई साल पहले शुरू हुआ था पाकिस्तानी स्पेस प्रोग्राम suparco. Suparco की स्थापना 1961 में हुई थी, जबकि isro की स्थापना करीब इसके आठ साल बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। साल 1960 में पाक के सबसे बड़े शहर कराची में पाकिस्तान अमेरिकी काउंसिल का लेक्चर चल रहा था। इस काउंसिल के एक वैज्ञानिक ने अपने एक बयान से सबको चौंका दिया था। उन्होंने कहा था, पाकिस्तान अब स्पेस एज में दाखिल होने वाला है और हम बहुत जल्द ही अंतरिक्ष में एक रॉकेट भेजने वाले हैं। ये वैज्ञानिक थे प्रोफेसर अब्दुल सलाम। उनके इस बयान ने इस पूरे सब कॉन्टिनेंट में और अंतर्राष्ट्रीय जगत में खलबली मचा दी थी। दूसरे देशों के वैज्ञानिक पाकिस्तान की ये तरक्की देखकर दंग रह गए थे। ये वही वैज्ञानिक अब्दुल सलाम थे जो आगे चलकर विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले मुसलमान और पाकिस्तानी बने थे। अयूब खान जब प्रेसिडेंट बने तो अब्दुल सलाम ने उन्हें पाकिस्तानी स्पेस प्रोग्राम को लेकर कई आइडियाज दिए थे। अयूब खान की भी दिलचस्पी इस क्षेत्र में थी। पाकिस्तान को लेकर उन्हें स्पेस में कई संभावनाएँ नजर आ रही थी। तारीख 16 सितंबर 1961 को कराची में suparco यानी Pakistani space and upper atmosphere research commission की स्थापना हुई। पाकिस्तान ने अमेरिका की मदद से अपने स्पेस प्रोग्राम के ख्वाब को पूरा किया था। पाकिस्तान ने अपना पहला रॉकेट साल 7 जून उन्नीस सौ बासठ में छोड़ा था। इस रॉकेट का नाम रहबर वन था। suparco के इस रॉकेट का मुख्य मकसद मौसम के बारे में जानकारी जुटाना था। भारत इसके करीब एक साल बाद ऐसा कर सका था। इस रॉकेट लॉन्चिंग के बाद पूरे सब कॉन्टिनेंट में पाकिस्तान ऐसा करने वाला पहला देश बन गया था। साथ ही पूरे एशिया महाद्वीप में पाकिस्तान ऐसा तीसरा देश और दुनिया का दसवां देश था जिसने अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक रॉकेट छोड़ा था। ये वो दौर था जब विज्ञान जगत में अब्दुल सलाम की तूती बोलती थी। जनरल अयूब खान के दौर में पाकिस्तानी स्पेस कार्यक्रम काफी आगे बढ़ा। उन दिनों अमेरिका और पश्चिमी देशों तक ने पाकिस्तान के स्पेस प्रोग्राम को सराहा था, पर पाकिस्तानी स्पेस प्रोग्राम का स्वर्णिम दौर केवल 10 साल रहा। जनरल याह्या खान और प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में प्राथमिकताएँ तेजी से बदली। जनरल जियाउल हक और बाद के शासकों के आने के बाद suparco बिल्कुल ही हाशिए पर चला गया, क्योंकि पाक एटम बम, मिसाइल तकनीक और फाइटर जेट पर खर्च करने लगा। स्पेस प्रोग्राम की फंडिंग में लगातार कटौती होती रही। suparco को मिलने वाले पैसे सुरक्षा क्षेत्र में खर्च होने लगे थे। ये सिलसिला जनरल जियाउल हक के समय में भी ऐसे ही चला।
सारा पैसा एटॉमिक हथियार हासिल करने में खर्च हो रहा था। हालाँकि पाकिस्तान अपने इस एटॉमिक प्रोग्राम को काफ़ी गुप्त तरीके से अंजाम दे रहा था, जबकि भारत पहले ही परमाणु परीक्षण कर चुका था। दोनों देशों के बीच कुछ जंगें भी हो चुकी थी। पाकिस्तान का सारा फोकस एटम बम, मिसाइल तकनीक और फाइटर जेट हासिल करने पर चला गया। जो बेहतरीन वैज्ञानिक थे, वह एटॉमिक परीक्षण के काम में लग गए और दूसरे मिसाइल बनाने में। और इस तरह पाकिस्तान का स्पेस कार्यक्रम अपने लक्ष्य से बेहद पीछे छूटता चला गया। 1980 के दशक में पाकिस्तान के मशहूर वैज्ञानिक मुनीर अहमद खान ने जिया उल हक के साथ मिलकर suparco में नई जान फूकने की कोशिश की, कई नए मिशन लॉन्च किए, रिसर्च के लिए पैसे भी दिए गए। पाकिस्तान के पहले सैटेलाइट बद्र वन को 1990 में चीन से ही अंतरिक्ष में लॉन्च किया गया था। suparco ने अपने दूसरे सैटेलाइट को तैयार करने के लिए यूके की मदद ली। लगातार तीन साल तक काम करने के बाद भी suparco अपना दूसरा सैटेलाइट तय समय पर तैयार नहीं कर सका। इसके बाद suparco को इसकी लॉन्चिंग रीशेड्यूल करनी पड़ी थी। फिर यूएस की मदद से 2001 में इसकी लॉन्चिंग हो पाई। इसका नाम पाक सेट वन ई था, पर यह सैटेलाइट पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी नाकामयाबी साबित हुई। suparco ने केवल दो सालों में ही इस पर अपना नियंत्रण खो दिया। suparco के असफल होने के पीछे वजह यह थी कि आगे चलकर इसके प्रमुख भी वरिष्ठ फौजी अफसर होने लगे और सर्च का काम धीमा होता चला गया।
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you.